दोस्तों एक बहुत ही बड़ी अपडेट और खुशखबरी अपडेट निकल के आ रही है। यहाँ पे देख सकते हैं Bihar SSC के द्वारा जो है एक नया नोटिस जारी कर दिया गया है, ऑफिशियली नोटिस। यह देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट नंबर देख सकते हैं जीरो टू स्लैश दो हज़ार तेईस, एक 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 ग्यारह दो हज़ार तेईस के डेट में नोटिस निकला हुआ है। और यहाँ पे जो डेट एक्सटेंशन है उसको लेकर बात किया गया है। बिहार में आप सबको पता है इंटर स्तरीय वैकेंसी चल रही है जो Bihar SSC के द्वारा फॉर्म फिलअप स्टार्ट है और 9 नवंबर उसका लास्ट डेट था फॉर्म भरने के लिए, जिसमें 12,000 से ज़्यादा पद यहाँ पे हैं सिर्फ बारहवीं पास के लिए, जिसमें एलडीसी जैसे पोस्ट हैं, लोअर डिवीजन क्लर्क जैसे पोस्ट हैं। इसके अलावा इसमें जो आपको पंचायत सचिव की वैकेंसी है, इसके अलावा जो है आपको राजस्व कर्मचारी की वैकेंसी है पंचायत डिपार्टमेंट में। तो ये बड़ी वैकेंसी है और इसका आवेदन चल रहा है। कई सारे लोगों का जो है पेमेंट का प्रॉब्लम आ रहा है, कई सारे लोगों ने फॉर्म गलत भर दिया है। लेकिन अब आपको जो है वो सारा टेंशन भूल जाना है क्योंकि डेट को बढ़ा दिया गया है। आप देख पा रहे होंगे। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि इसका जो डेट है वो क्या बढ़ाया गया है। तो अभी आप यहाँ पे आएंगे तो एक नोटिस आपको मिलेगा, इस नोटिस को आप डाउनलोड करेंगे। ये देखिए, ये ही ऑफिशियली वेबसाइट है, Bihar S S C dot Bihar dot G O V dot in की वेबसाइट है, इसी ही ऑफिशियल वेबसाइट है। फॉर्म भरने का जो वेबसाइट है वो अलग है, लेकिन नोटिस यही है, ठीक है ना। मतलब ऑफिशियली जो भी अपडेट आता है यहीं पे आता है। उसके बाद आवेदन का जो फॉर्म फिलअप का जो वेबसाइट है वो अलग है, समझ रहे हैं ना। तो भी मैं आपको दिखा दूंगा जहाँ से आप फॉर्म भरें। इस पर मैंने नोटिस को डाउनलोड किया तो यहाँ देखिए, ये देखिए यहाँ पे जो है नोटिस लिखा हुआ है एक ग्यारह दो हज़ार तेईस के डेट में नोटिस यहाँ पे निकल रहा है। और यहाँ पे आ, देख रहे हैं इन, इंटर द्वितीय इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा हेतु आवेदन करने के लिए दिनांक सत्ताईस नौ से ग्यारह ग्यारह तक तिथि निर्धारित की गई है। इस प्रकार ऑनलाइन परीक्षा शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि नौ ग्यारह निर्धारित है। ये पहले का समय सारणी दिया गया है, लेकिन अभ्यर्थियों के व्यापक हित को देखते हुए ऑनलाइन परीक्षा शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि नौ ग्यारह के स्थान पर नौ बारह कर दिया गया। यानी पूरा जो फॉर्म भरने का प्रोसेस है वो अब एक महीना और एक्सटेंड कर दिया गया है, देख रहे हैं ना। तो नौ बारह दो हज़ार तेईस तक अब आप लोग जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, पेमेंट जमा कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, जो करना है कर सकते हैं। तथा आवेदित समर्पित करने की अंतिम तिथि ग्यारह ग्यारह था, उसको बढ़ा के ग्यारह बारह निर्धारित की गई की जाती है। तो ये है, देख रहे हैं ना, एक महीने का पूरा डेट एक्सटेंड कर दिया गया है। अगर अभी तक आपने फॉर्म नहीं भरा है तो आपके पास शानदार मौका है, फॉर्म भर लीजिए। और जिनका Payment Cut gya है, अभी तक सक्सेस नहीं हुआ है, कोई ना कोई एरर आ गया है, तो आप लोग वेट कर लीजिए, आपका पेमेंट या तो रिफंड हो जाएगा या तो पेमेंट सक्सेस हो जाएगा। तो रिफंड के लिए आप अपने अकाउंट को चेक करते रहिए। और मैंने आपको मेल करने का प्रोसेस बताया था, वो मेल भी कर दीजिए आप। पिछला वीडियो हमारा देखेंगे ना तो मैंने बताया कैसे मेल करना है, कहाँ मेल करना है, क्या क्या जानकारी लिख के मेल करना है, तो वो आप वीडियो देख लीजिएगा, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आपको वेट करना, एक महीना पूरा समय है आपके पास फॉर्म भरने का। ये ऑफिशियली अपडेट है, एक नवंबर 2023 के डेट में आपको जो है ये आपका जो है ऑफिशियली अपडेट निकाला गया है। तो आप लोग जो है इस चीज़ को विशेष ध्यान देंगे और फॉर्म आसानी से भरेंगे, सही से भरेंगे।
एक एक चीज़ों को वेरीफाई करते हुए भरेंगे। और एक चीज़ और मैंने थंबनेल में लिखा हुआ है कि आवेदन सुधार होगा कि नहीं होगा। नहीं, आवेदन में कहीं भी सुधार करने का आपको जो है ऑप्शन नहीं दिया गया है, यानी Bihar SSC जो है सुधार करने के लिए कोई भी ऑप्शन आपको नहीं दिया गया है। और ये चीज़ और लिखा गया है, इसके बाद समय विस्तार नहीं किया जाएगा। तो इस चीज़ को भी समझ लेना है कि बारह दिसंबर सॉरी ग्यारह दिसंबर के बाद जो है आपका आवेदन जो है अब बढ़ेगा नहीं, आवेदन भरने की जो तिथि है वो बढ़ेगा नहीं। तो ये देख सकते हैं ऑफिशियली वेबसाइट है जहाँ से ये नोटिस आपको मैंने निकाल के दिखाया। ये बिल्कुल जेन्युइन और ऑथेंटिक जानकारी है। कल मैंने आप लोग को वीडियो बना के बताया था एग्ज़ाम डेट को लेकर, तो आप लोग सोच रहे होंगे कि ये 12 दिसंबर तक तो सॉरी 11 दिसंबर तक तो आपका डेट बढ़ गया, तो क्या एग्ज़ाम में भी डिले होगा? तो कल का वीडियो मेरा देखिएगा तो आपको समझ में आएगा। ये जो है आप इनके ऊपर छोड़ दीजिए, Bihar SSC के ऊपर छोड़ दीजिए। आपको जो है ये लोग 30 लाख फॉर्म भरवाए हैं या 20 लाख फॉर्म भरवाए हैं। अब आप लोग सोचिए कितना फॉर्म गिरेगा, आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो फॉर्म गिरने वाला मेरे अनुमान तो फ्रेंड्स 25 लाख से लेकर 30 लाख तक जो है, इससे ज़्यादा भी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे पूरे दो महीने फॉर्म चल रहे हैं। एक महीने तो ख़त्म हो गया, जैसे अब ख़त्म का डेट आया 9 नवंबर तक था फॉर्म भरने का, लेकिन अब फिर से एक महीना और बढ़ा दिया गया। चलिए कोई नहीं, आप लोग तैयारी करिए, इसमें और वैकेंसी भी इंक्रीज होगी, बारह हज़ार से ज़्यादा वैकेंसी और यहाँ पे बढ़ने वाली है, और जो है आठ दस हज़ार वैकेंसी जुड़ेगी। कमेंट बॉक्स में बताइए तो उसके ऊपर मैं अलग से सेपरेट वीडियो ला दूंगा। लेकिन यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो क्या है, आप लोग को ये संख्या नहीं देखना है। आप अगर फॉर्म भर दिए हैं तो जोर शोर से तैयारी में लग जाइए, यही आपका मेन मकसद होना चाहिए, यही आपका गोल होना चाहिए, क्योंकि आपको बस एक सीट पक्की करनी है, तो उस एक सीट के लिए आपको जी जान लगा देना है, तैयारी अच्छे से करना है, क्योंकि ये वैकेंसी बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, ऊंचे पद की वैकेंसी है। गवर्नमेंट का ये जो बिहार के जितने भी विभाग है उसमें विभागीय वैकेंसी है, तो आपको कहीं शक नहीं है, आप लोग ज़रूर जान गए होंगे इस वैकेंसी के बारे में। तो आप लोग जी जान से मन लगा दीजिए, क्योंकि अब इसका लास्ट डेट बढ़ा दिया गया है और कंपटीशन और तगड़ा होने वाला है, फॉर्म और ज़्यादा गिरेगा, क्योंकि एक महीना और डायरेक्टली एक महीना बढ़ा दिया गया, समझ रहे हैं ना। अब यहाँ पे कोई लोग फॉर्म गलती कर दिए हैं तो उसका कोई सॉल्यूशन नहीं है करेक्शन करने का। हाँ, हो सकता है कि कहीं लास्ट में नया डेट आए कि हाँ सुधार के लिए, तो आप लोग एक बार ट्विटर पे कैंपेन भी चला सकते हैं कि सुधार का ऑप्शन देना चाहिए सरकार को, या कमेंट बॉक्स में बताइए कि क्या सुधार ज़रूरी है कि नहीं ज़रूरी है, क्योंकि तमाम लोगों का फॉर्म गलती हो गया है और जनरली सेंट्रल लेवल की जो वैकेंसी आती है सुधार का मौका मिलता है। पिछले साल बिहार में सीजीएल की वैकेंसी आई थी तो सुधार का दो दिन का मौका दिया गया था। ये इंटर स्तरीय वैकेंसी है, लेकिन ग्रेजुएशन लेवल की जो वैकेंसी आई थी पिछली बार तो उसमें दो बार दो दिन का मौका दिया गया था सुधार करने के लिए। तो हो सके कि इसमें भी दिया जाए, लेकिन कुछ नहीं कह सकता क्योंकि नोटिफिकेशन में ही साफ साफ लिख दिया गया है कि सुधार करने की कोई मौका हम नहीं देने वाले हैं। तो I hope friends आप लोग समझे होंगे। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, आप कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। ये देखिए, ये ऑनलाइन का पोर्टल है जहाँ से आप लोग फॉर्म को भरेंगे। यहाँ पे इन्होंने लिंक को दिया हुआ है, आप यहाँ से क्लिक करेंगे तो ये ऑनलाइन लिंक पे लेकर जाएगा, यहाँ से आप लोग फॉर्म भर रहे हैं। और जो भी नोटिस वगैरह आता है Bihar SSC के रिगार्डिंग, इस पे आएगा। ये देखिए, ये इसमें इसमें दोनों में अंतर है, इस वेबसाइट में और इस वेबसाइट में देखिए दोनों में अंतर है। देख रहे हैं ना, ये online B S S C dot com है और ये जो वेबसाइट है देख रहे हैं ना, गवर्नमेंट का नोटिस यहाँ लगा हुआ है। अगर आपको नहीं खुल रहा है वेबसाइट तो आप जो है अनसिक्योर भी जा सकते हैं, क्योंकि इसका जो एच टी टी पी एस है वो एक्सपायर हो गया है। तो ये अपडेट था फ्रेंड्स, आई होप आप लोग समझे होंगे। जी जान से तैयारी करिए, आपको शानदार अपॉर्चुनिटी है। जो लोग फॉर्म नहीं भरे हो जल्दी से भर लीजिए। जिनका Payment Cut gya है, सक्सेस नहीं हुआ है, तो वो लोग वेट कर लीजिए, मेल का रिप्लाई आएगा। सरकार यहाँ पे लगातार काम कर रही है, तमाम लोगों का सक्सेस हो भी गया है। दो दिन बाद, तीन दिन बाद, चार दिन बाद समय लग रहा है, लेकिन हो रहा है। लेकिन आप लोग मेल जरूर कर दीजिए। अगर मेल नहीं करेंगे और पैसा फंस जाएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगा। तो आप लोग मेल कर दीजिए, दो बार तीन बार मेल कर दीजिए। मेल का प्रोसेस मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है। आई होप आप लोग समझे होंगे। करेक्शन का कोई भी अपडेट आएगा फॉर्म सुधार करने का तो मैं आप लोग को अवश्य वीडियो बना के बताऊंगा कि कैसे सुधार करेंगे अगर आपने गलती कर दिया है तो। फिलहाल ये अपडेट था, आपको ये अपडेट कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में बताइए। अब जब भी अपडेट आ रहा है ना, मैं आप लोग को लगातार जो है Bihar SSC inter level vacancy के लेकर अपडेट को आप लोग को बता रहा हूँ। तो चैनल के साथ जुड़े रहिए हमेशा, आपको जब तक ये इसका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक जो है हम आपके साथ बने रहेंगे, अपडेट हमेशा देते रहेंगे Bihar SSC inter level vacancy को लेकर। और भी जो भी अपडेट आएगा हम आपको लगातार जो है कवर करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद। और हाँ, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, बहुत मेरा मनोबल थोड़ा सा टूट जाता है। आप लोग जितना लाइक करेंगे ना उतना मेरा मनोबल बढ़ा रहेगा। तो प्लीज़ आप लोग लाइक करिए। जो भी आपके अंदर कमेंट है, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लिखिए बहुत अच्छा लगा सर, और ख़राब लगा ख़राब भी हमें फीडबैक दीजिए कि नहीं आप बहुत ज़्यादा अच्छा वीडियो नहीं बनाते हैं। जो भी आपको फीडबैक देना है, देखिए फीडबैक से हमें ये पता चलता है कि आप लोग इंटरेस्ट ले रहे हैं और हम और वीडियो लाने की कोशिश करते हैं, हमारा मनोबल बढ़ा रहता है, हमारे अंदर तमाम जो है खुशियाँ मिलती है, तो हमें जो है वीडियो बनाने का मौका मिलता है। तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में इस चीज़ को ज़रूर लिखा करिए। गलत फीडबैक देना है, गलत जानकारी हम दे रहे हैं तो गलत जानकारी हमें बताइए कि नहीं आपने यहाँ गलती किया। हमारी आपको कुछ ना कुछ ज़रूर फीडबैक हमें चाहिए था कि हम भी सुधार करें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो अच्छा बताइए कि हाँ मुझे अच्छा लगा, सही लगा, तो आप प्लीज़ फीडबैक ज़रूर दीजिए। धन्यवाद।